Hello everyone, welcome to GK in shorts. Current affair की सीरीज़ में आपका फिर से एक बार स्वागत है। आज हम लोग डिस्कस करेंगे SEPTEMBER मंथ का पार्ट टू, जो कि एट्थ ऑफ SEPTEMBER से फिफ्टीन ऑफ SEPTEMBER तक के हैं। ये सारे करंट अफेयर द हिंदू और इंडियन एक्सप्रेस से लिए गए हैं और ये top 50 हैं तो काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। जिन करंट अफेयर का मुझे इंपॉर्टेंट लगेगा था उसका मैं आप लोग को बैकग्राउंड के साथ पूरा डिस्कस करूँगा। तो आप लोग वीडियो शुरू होने से पहले चैनल को Subscribe कर लीजिएगा ताकि आप लोगों को रेगुलर नोटिफिकेशन इसकी मिलती रहे। तो चलिए इसी के साथ स्टार्ट करते हैं SEPTEMBER मंथ का पार्ट टू। फर्स्ट पार्ट भी पड़ा हुआ है वन टू सेवेंथ ऑफ SEPTEMBER का, उसको आप लोग देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, इंडिया ने एक एलीट ग्रुप ज्वाइन कर लिया अपने आप में, और इसमें ये पहले, इससे पहले इसको किसने कर रखा है? रशिया ने कर रखा है, चाइना ने कर रखा है और यूएस ने कर रखा है। तो इंडिया ने सक्सेसफुली कंडक्ट किया first test flight of indigenously developed H S D T V. तो H S D T V क्या होता है? H S D T V होता है hypersonic technology demonstrator vehicle. Hypersonic technology demonstrator vehicle ये एक अनमैन्ड स्क्रैमजेट डेमोन्स्ट्रेशन एयरक्राफ्ट है और ये बेसिकली यूज होता है सैटेलाइट को लॉन्च करने के लिए यूज होता है। ये इस समय अगर हम लोग बात करें तो देखिए हाइपरसोनिक क्रूज जो है वो फास्टेस्ट रनिंग मिसाइल है प्रेजेंट टाइम में। तो आप लोग इसका आप लोग फुल फॉर्म याद रखिएगा और ये किस लिए यूज़ होता है ये आप लोग थोड़ा ध्यान रखिएगा, बेसिक सी इंफॉर्मेशन दी हुई है। तो और ज़्यादा कंट्रीज भी नहीं है इसमें, रशिया, चाइना और यूएस के बाद केवल इंडिया ने इसको सक्सेसफुली कंप्लीट किया है, ठीक है। फिर देखिए इंडिया, इसराइल और यूएस ये तीनों ने एक वर्चुअल समिट कंडक्ट की और ये आपस में डिसाइड किया ये लोग फाइव जी टेक्नोलॉजी पे काम करेंगे। तो आप लोग ध्यान रखिएगा, रिसेंटली इंडिया, इसराइल और यूएस ने फाइव जी टेक्नोलॉजी पे काम करने के लिए कोलेबोरेट किया है। फिर आप लोग ध्यान रखिएगा इसराइल इंडिया के लिए इसलिए भी इम्पोर्टेंट है, इसराइल जो है वो थर्ड लार्जेस्ट डिफेंस सप्लायर है इंडिया को। तो आप लोग मेरे को कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि फर्स्ट और सेकंड कौन है। देखिए इंडिया और यूएस के बीच में एक एग्रीमेंट ये भी है, तो ध्यान रखिएगा, इसको बोलते हैं कॉमकास। इसका मतलब होता है communication capability and security in the region. तो ये इस एग्रीमेंट से क्या होता है, इंडिया और यूएस Share करते हैं आपस में एनक्रिप्टेड कम्युनिकेशन इक्विपमेंट, ठीक है। तो कम्युनिकेशन इक्विपमेंट Share करते हैं तो इंटेलिजेंस जो है वो ईजी हो जाता है। तो आप लोग इस एग्रीमेंट का नाम ध्यान रखिएगा कि ये इंडिया और यूएस के बीच में है। फिर देखिए फाइव मेंबर कमेटी बनी थी और ये बनी थी under former chief of new development, इनका नाम था के वी कामत। अब इन्होंने एक रिपोर्ट सबमिट की और इस रिपोर्ट को आरबीआई को दिया इन्होंने जाकर के। तो इन्होंने रिकमेंडेशन दिए उसमें, किस चीज़ को लेकर रिकमेंडेशन दी है, इसको रिकमेंडेशन दी है इन्होंने वन टाइम रीस्ट्रक्चरिंग स्ट्रक्चरिंग करने का प्रोसेस दिया है लोन्स का, जो कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के दौरान अफेक्ट हुई थी। तो ध्यान रखिएगा, आपसे एग्जाम इसी तरीके से पूछेगा कि, कि रिसेंटली आ, किसने रिपोर्ट ये जमा की है, one time restructuring of loan that were affected during COVID nineteen pandemic, तो इनका नाम है के वी कामत। आइदर वे ध्यान रखिएगा। तो ये देखिए इंपॉर्टेंट रिपोर्ट है, इसको आराम से समझ लेते हैं। नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस ने रिलीज की अपनी रिपोर्ट, इसका नाम था हाउस होल्ड सोशल कंजम्पशन, ठीक है। तो कंजम्पशन एजुकेशन इन इंडिया, ये आप रिपोर्ट का ध्यान रखिएगा, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट रिपोर्ट है, इसको याद रखिएगा। Household social consumption education in India. अब ये सेवेंटी फिफ्थ राउंड था नेशनल, नेशनल सैंपल सर्वे का। तो इसमें देखिए जो जो रिजल्ट निकल के आया इसमें यह हुआ कि केरला जो है उसका हाईएस्ट लिटरेसी रेट है, आंध्र प्रदेश जो है उसका लोवेस्ट है 66.4, सेकंड बेस्ट जो है वो दिल्ली का है, और सेकंड जो सबसे ख़राब है वो है राजस्थान का। तो ओवरऑल लिटरेसी रेट कितना है इंडिया का, 77.7। लिटरेसी रेट रूरल एरियाज में कितना है 73.5 और अर्बन एरियाज में कितना है 87.7। तो ये सारे फिगर्स, ये तीन फिगर्स याद रखिएगा, इस रिपोर्ट का नाम ध्यान रखिएगा, केरला और दिल्ली फर्स्ट टू याद रखिएगा और बॉटम टू याद रखिएगा राजस्थान और कौन सा था आंध्र प्रदेश, ठीक है। फिर देखिए इंटरनेशनल लिटरेसी डे ये कब होता है, ये होता है एट्थ ऑफ SEPTEMBER को। ये यूनेस्को जो है वो और अदर वर्ल्ड कंट्रीज जो है वो सेलिब्रेट करती हैं। इस बार की देखिए थीम क्या थी, very important, literacy teaching and leadership in COVID nineteen crisis and beyond literacy in India. इसको आप लोग ध्यान रखिएगा, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। और ये वाला मैंने आपको डिस्कस कर ही दिया पूरा पीछे, तो इसको आप लोग लिख लीजिएगा, नहीं तो मैं पीपीटी तो आपको दे ही देता हूँ। फिर देखिए Andhra Pradesh chief minister Y S R Jagan Mohan Reddy, अब इन्होंने लॉन्च की Y S R Sampoorna Poshan scheme and Sampoorna Poshan plus scheme. तो इस स्कीम का देखिए क्या उद्देश्य है, ये है कि प्रोवाइड करेगा nutritious food to lactating mothers, ठीक है। अब देखिए इंडिया की रैंक जो है वो 102 है, ठीक है, हंगर इंडेक्स में 102 है, 2019 में थी, ठीक है। इसके स्लाइड के पीछे ये थोड़ा छिप गया है, पीपीटी देंगे तो उसमें आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा इंडिया की रैंक हंगर इंडेक्स में 102 थी 2019 में। और इस स्कीम का पर्पस क्या है और ये कहाँ लॉन्च की गई है, इसको याद रखिएगा। फिर देखिए सर डेविड एटनबोरो, इनको मिला है इंदिरा गांधी पीस प्राइज फॉर 2019, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर देखिए Pinarayi Vijayan chief minister of Kerala, पहले तो ध्यान रखिएगा कौन सीएम है केरला के। इन्होंने रिसेंटली इनोग्रेट किया phase one construction of Kochi metro, ठीक है। इसको बेसिक सी इंफॉर्मेशन है, थोड़ा याद रखिएगा। ये देखिए ये इंपॉर्टेंट है। In a nation wide probe railway protection force ने ऑब्स्ट्रक्ट किया use of software real mango software, ठीक है। रियल मैंगो सॉफ्टवेयर देखिए होता क्या है बेसिकली, देखिए रियल मैंगो सॉफ्टवेयर लोग जो है इसको तत्काल के लिए यूज करते थे, ठीक है ना। इसको एकदम फ्लाई स्पीड में तत्काल की बुकिंग होती थी और जो जनरल लोग थे उनको टिकट वगैरह नहीं मिल पाती थी, तो धांधली टाइप की हो जाती थी। इसका सॉफ्टवेयर का नाम था रियल मैंगो सॉफ्टवेयर, इसको अब बैन किया गया है।
फिर देखिए स्वनिधि संवाद, ये क्या था? स्वनिधि संवाद देखिए एक प्रोग्राम था जो फर्स्ट जून 2020 को लॉन्च किया गया था और उसमें अटेम्प्ट किया गया था कि हेल्प किया जाए पुअर स्ट्रीट वेंडर्स को, ठीक है, ताकि वो अपनी लाइवलीहुड को रिज्यूम कर सकें जो वर्ड्स वर्स्ट हिट हुए हैं पेंडेमिक से। तो आप लोग इस स्कीम को ध्यान रखिएगा। तो देखिए petroleum and natural gas minister कौन है, ध्यान रखिएगा धर्मेंद्र प्रधान। अब उन्होंने अनाउंस किया कि पांच पब्लिक सेक्टर यूनिट हैं, ठीक है, वो इंटरनेशनल सोलर अलायंस के साथ ज्वाइन करेंगी ताकि वो अपने, अपने यहाँ पर एक सस्टेनेबल सोलर का मॉडल बना सकें। तो देखिए वो पांच पांच पीएसयू कौन सी हैं, पहली है इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड, दूसरी है oil and natural gas corporation limited, तीसरी है भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड, चौथी है हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉरपोरेशन और पांचवी है गेल इंडिया लिमिटेड। तो आप ये ध्यान रखिएगा, ठीक है, पांच कौन कौन सी पीएसयूज हैं, और ये भी ध्यान रखिएगा कि रिसेंटली इन्होंने इस तरीके से साइन किया अंडरटेकिंग, ठीक है। फिर ये देखिए इंटरनेशनल सोलर अलायंस जो है कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी 22, ठीक है, इस टाइम ये रखा गया था और इसका टारगेट था कि 1000 गीगावाट सोलर एनर्जी जनरेट करना है और बाई 2030 तक। तो आप लोग ध्यान रखिएगा फर्स्ट जो वर्ल्ड सोलर समिट हुई थी इंटरनेशनल सोलर अलायंस की, वो इंडिया में हुई थी रिसेंटली, ठीक है, इसको ध्यान रखिएगा। और इसका हेडक्वार्टर देखिए गुड़गांव में है और हर ये बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ इसलिए हो जाती है, सोलर का हम लोग ऑलमोस्ट हर वीडियो में डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है, तो आप लोग इसको ध्यान रखिएगा थोड़ा। फिर देखिए इंडिया और एंगोला ने फर्स्ट हेल्ड किया अपना फर्स्ट जॉइंट कमीशन मीटिंग। तो इसमें कॉर्पोरेट कॉर्पोरेशन किया जाएगा किस फील्ड में, हेल्थ के फील्ड में, फार्मास्यूटिकल के फील्ड में, एग्रीकल्चर के फील्ड में, ठीक है, और डिफेंस के फील्ड में। तो एंगोला देखिए हम लोग के लिए क्यों इंपॉर्टेंट है, एंगोला हम लोग के लिए इसलिए इंपॉर्टेंट है कि ऑयल रिसोर्सेज के लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि सब सहारन कंट्रीज में ना ये second largest crude oil supplier है इंडिया को, ठीक है, ध्यान रखिएगा सब सहारन कंट्रीज में बोल रहा हूँ, ठीक है, सब सहारन डेजर्ट में ये आ, हम लोग को सप्लाई करता है, सेकंड कंट्री सबसे लार्ज लार्जेस्ट उसमें करता है, पहली है नाइजीरिया। तो इसके साथ हम लोगों ने एक प्रोजेक्ट भी किया था, प्रोजेक्ट था राइट्स, ध्यान रखिएगा अंगोला का ही है। तो इंडिया ने हेल्प की थी रेलवे, इसका मतलब होता है railway Indian technical and economic consultancy service, तो इसको आप लोग याद रखिएगा। फिर ये देखिए union cabinet approved amendment to labour codes, ठीक है, अमेंडमेंट किया लेबर कोड्स को, और these three labour codes were proposed in industrial relation code. तो अब ये तीन कौन से थे? ये तीन कोड थे occupational safety and health, social security and industrial relation. तो इसको आप लोग ध्यान रखिएगा इन तीन कोड को, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है, इन तीनों को याद रखिएगा। फिर देखिए श्रीलंका जो है एक बेसिक सी इंफॉर्मेशन, एक बुद्धिस्ट कंट्री है, ठीक है।
और बट लेकिन वहाँ पे जो मोस्ट ऑफ द हिंदू और बुद्धिस्ट हैं वो बीफ नहीं खाते हैं। तो इस समय जो रूलिंग पार्टी है श्रीलंका पोडुजना, ठीक है, पेरामुना, तो ये अभी रिसेंटली जीत करके आई और वहाँ के प्राइम मिनिस्टर जो है महिंदा राजपक्षे, उन्होंने डिसाइड किया अब कि काउ स्लॉटर का बैन किया जाएगा आइलैंड नेशन में, लेकिन इम्पोर्ट फिर भी होता रहेगा, ठीक है। तो आप लोग ध्यान रखिएगा कि ये पूछ सकता है आपसे एग्जाम से रिसेंटली किस कंट्री ने काउ स्लॉटर का बैन किया है, तो आप लोग ध्यान रखिएगा वो आइलैंड कंट्री का नाम है श्रीलंका। और बुद्धिज्म देखिए इंट्रोड्यूस किया गया था श्रीलंका में किसने, अराहत महिंदा ने, अराहत महिंदा ने इंट्रोड्यूस किया था, और ये सन थे एम्परर अशोका के। फिर देखिए यूनाइटेड नेशन ने रिलीज किया level and trend in child mortality report. ध्यान रखिएगा किसने, किसकी ये रिपोर्ट है, यूनाइटेड नेशन की ये रिपोर्ट है, levels and trends in child mortality report. अब ये रिपोर्ट कहती है कि जो चाइल्ड मॉर्टेलिटी रेट है इंडिया में वो डिक्लाइन हो गया है, ठीक है। पहले कितना था, 126 था इन 1990, अब कितना आ गया 34। तो ये आप फिगर ध्यान रखिएगा 34, और इसको ध्यान रखिएगा कि ये रिपोर्ट को इंडिया ने, इसने यूनाइटेड नेशन ने पब्लिश किया है। फिर देखिए प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने लॉन्च की प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना, और इस स्कीम के साथ इन्होंने लॉन्च किया है ई गोपाला एप्लीकेशन। तो ये फोकस करेगी mainly on sustainable development of fisheries in India. तो ध्यान रखिएगा संपदा योजना किससे रिलेटेड है और ये जो portal recently launch application launch किया गया है ये किससे रिलेटेड है। देखिए फेक न्यूज़ पे चेक रखने के लिए बांग्लादेश गवर्नमेंट ने, ठीक है, एक कैंपेन लॉन्च किया गया, वेरी इंपॉर्टेंट, उसका नाम था असोल चीनी, और इंग्लिश में इसका नाम होता है रियल शुगर, इंग्लिश में इसका नाम है रियल शुगर। तो ये कैंपेन का नाम याद रखिएगा, बांग्लादेश गवर्नमेंट का है। तो देखिए amid global lockdown due to COVID nineteen and economic tension between US and China, the US is working towards blocking exports of core products from China. तो एक जनरल इन्फॉर्मेशन है, ठीक है, आप लोग न्यूज़ पढ़ते रहते होंगे। तो ऐसा बोला है यूएस ने कि वो ब्लॉक करने में लगा हुआ है एक्सपोर्ट्स चाइना के, जो वहाँ पर यूगीआर मुस्लिम्स हैं उन पे एट्रोसिटीज़ को लेकर के यूएस ने ये स्टेप उठाया है कि चाइना से जस्टिफिकेशन मांगा है कि एट्रोसिटीज़ को बंद किया जाए उनके खिलाफ, तो उसको लेकर के ये है न्यूज़, ठीक है। तो एक बेसिक सी इन्फॉर्मेशन थी, ठीक है, ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। फिर देखिए September ten, September September ten को यू ऑब्जर्व करते हैं वर्ल्ड सुसाइड प्रिवेंशन डे। तो ऑब्जेक्टिव है क्रिएट करना awareness of the mental and prevent suicides. तो according to a 2018 research by Public Health Foundation of India, ठीक है, इंडिया में देखिए वो जो one third of the world female suicides होती हैं और one fourth of the male suicides होती हैं पूरे वर्ल्ड में। तो थीम क्या थी, world suicide prevention day theme जो है has been working together to prevent suicide. ध्यान रखिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट, लास्ट टू ईयर्स यही थीम है, तो ये इंपॉर्टेंट, इसको याद रखिएगा। टेंथ SEPTEMBER याद रखिएगा, ठीक है, कब हो, कब होता है वर्ल्ड सुसाइड प्रिवेंशन डे। और ये बीच वाली मैंने तीन लाइन इसलिए डाली है कि आप लोग देखिए कि इतना हाई रेट है इंडिया में सुसाइड का।
फिर देखिए union ministry of shipping, union ministry of shipping कौन है? मनसुख मंडाविया। इन्होंने लॉन्च किया एक डिस्प्यूट रिड्रेसल मैकेनिज्म, इसका नाम है सरोद पोर्ट। सरोद का मतलब फुल फॉर्म होता है society for affordable redressal of disputes, ठीक है। फिर देखिए जर्मनी ने रेजोनेट किया साउंड इमरजेंसी सायरन का, इमरजेंसी टेस्ट किया एक, और टेंथ SEPTEMBER अब वहाँ पर ऑब्जर्व किया जाएगा। ध्यान रखिए टेंथ SEPTEMBER किया जाएगा नेशनल वार्निंग डे। तो एक, एक ड्रिल टाइप की ये ऑर्गेनाइज की गई थी, ठीक है, जहाँ पर सायरन क्या कहते हैं बजाया गया था इस तरीके से, ताकि अगर कोई अनप्रेसिडेंटेड सिचुएशन कभी आती है तो लोगों को प्रिपेयर किया जा सके सायरन से। तो एक ड्रिल टाइप की थी, ठीक है। National warning day tenth of September, याद रखिएगा, जर्मनी ने किया था अभी। फिर देखिए global economic freedom index 2020 report, ठीक है, इंडिया जो है डिक्लाइन हो गई अपनी पोजीशन से और वन हंड्रेड फाइव फिफ्थ पोजीशन पे आ गई 162 से, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा इसको। और ट्वेंटी सिक्स स्पॉट जो है वो गिरी है, इसका मतलब ये हुआ कि 79 लगभग स्पॉट पे रही होगी लास्ट ईयर, ठीक है। तो economic freedom, economic security of privately owned poverty, level of personal choice, ठीक है, ये सब चीज़ें कंसीडर करते हैं इसको कैलकुलेट करते वक्त। इसका ध्यान रखिएगा स्विट्जरलैंड जो है वो फर्स्ट था रैंक में, और ये याद रखिएगा पोजीशन 105 इंडिया की। फिर देखिए minister of state for external affair कौन है? वी मुरलीधरन है। इन्होंने रिप्रेजेंट किया इंडिया को टेंथ ईस्ट एशिया समिट में, ठीक है, वर्चुअली हुई थी। तो ध्यान रखिएगा किसने रिप्रेजेंट किया था। अब देखिए East Asia, East Asia summit 2005 में इस्टेब्लिश हुई थी, ठीक है, और जो फर्स्ट समिट थी वो हुई थी कुआलालंपुर में 2005 में ही। इसको बेसिकली थर्ड पोल बोलते हैं वर्ल्ड इकोनॉमी का, ठीक है। लगभग 20% of world trade East Asia summit में जो कंट्रीज हैं वो करते हैं, तो इसको आप लोग याद रखिएगा। फिर देखिए डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट जो है उन्होंने स्कीम लॉन्च की है एक 5 स्टार स्कीम। अब इसका स्कीम का एम है कि जो कवर किया जाएगा यूनिवर्सल कवरेज होगा फ्लेक्सी पोस्टल स्कीम का रूरल एरियाज है जो इन-, इंडिया में। तो इसमें बेसिकली 5 स्कीम्स हैं, इसीलिए 5 स्टार विलेज दिया गया है। तो ये है सेविंग बैंक, बैंक अकाउंट, ठीक है, एनएससी और KVP certificate, recurrent deposit account, Sukanya Samriddhi और इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक, ठीक है। आप लोग आगे ये ध्यान रखिएगा कि इंडिया पोस्ट पेमेंट, पेमेंट बैंक जो है वो मिनिस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशन के अंदर आती है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और इसको इम्प्लीमेंट कौन कर रहा है यही पूछ सकता है आपसे, तो ग्रामीण डाक सेवा इसको इम्प्लीमेंट करेगी। फिर देखिए India and Japan sign logistics agreement on reciprocal provision and supplies, ठीक है। और तो ये एग्रीमेंट साइन किया तो आपसे पूछेगा कि reciprocal provision supplies and services किसके बीच में साइन किया गया है, तो आप लोग ध्यान रखिएगा इंडिया और जापान के बीच में। इससे क्या होगा कि जो आर्म्ड फोर्सेज हैं ऑफ इंडिया एंड जापान वो कोऑर्डिनेट करेंगे आपस में क्लोजली, ठीक है, इन सप्लाईज एंड सर्विसेज में। तो आप लोग ध्यान रखिएगा कि जापान जो है वो third largest source of FDI investment है इंडिया में, ठीक है। उससे, उसके पहले दो कौन से हैं, वो है मॉरिशियस और सिंगापुर, तो आप लोग ध्यान रखिएगा। फिर देखिए ये जो एक्सरसाइजेज होती हैं शिनियो मैत्री 18 और धर्म गार्जियन एक्सरसाइज, ये इंडिया और जापान के बीच में होती है। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन आप लोग ध्यान देखिए। देखिए 5-6 करंट अफेयर लगभग इसमें हो गया है, सब फैक्चुअल टाइप का और इंपॉर्टेंट है सब।
फिर देखिए प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप को नॉमिनेट किया गया नोबेल पीस प्राइज के लिए। आप लोगों ने पिछले मंथ में करंट अफेयर मेरे देखा होगा कि पहला करंट अफेयर अब्राहम एकॉर्ड था, अगस्त का पहला करंट अफेयर था वो। तो ये मीडिएटर थे, ठीक है, यूएई और ईरान के बीच में, सॉरी इराक के बीच में मीडिएटर थे ये, ठीक है। उससे पहले देखिए, तो इसलिए इनको नोबेल पीस पीस प्राइज़ के लिए नॉमिनेट किया गया है। तो इससे पहले देखिए यूएस में देखिए रूजन बोर्ड को मिल चुका है, ठीक है, विल्सन को मिल चुका है, जिमी कार्टर को मिल चुका है और बराक ओबामा को मिल चुका है। देखिए यूएस प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप थे, उन्होंने रूल आउट कर दिया कि एक्सटेंशन करने की डेडलाइन टिकटॉक के लिए कि to either change its ownership to an American company या तो फिर कम्प्लीटली उसको बंद कर दें। अब देखिए ये एक आप लोग को तो पता ही होगा वीडियो शेयरिंग ऐप है, ठीक है, टिकटॉक, और क्रिएटिव कंटेंट के लिए एकदम सेंसेशनल वीडियोस बनाने के लिए फेमस हो गई थी और ये चाइनीज़ कंपनी बाइट डांस से ओन की जाती थी। तो बेसिकली प्रॉब्लम ये हो रहा था कि जो डेटा वगैरह था चाइना से ही, आजकल डेटा ही इंपॉर्टेंट है, वो सब चाइना में स्टोर किया जा रहा था। तो यूएस ने एक तरीके से इसको पोटेंशियल थ्रेट की तरह लिया और बोला कि अगर आपको अपना चीज़ें रन करना है तो आपको डेटा सेंटर जो है वो यूएस में ही इस्टेब्लिश करने पड़ेंगे, ठीक है। तो ये बाइट डांस आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है, कि चाइनीज़ कंपनी उसी का ही है ये। फिर देखिए ये इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, यूनिसेफ। यूनिसेफ का फुल फॉर्म ध्यान रखिएगा, क्या होता है, United Nation International Children Education Fund, ठीक है। अब देखिए इसने इन्होंने अपॉइंट किया है आयुष्मान खुराना को एज अ सेलिब्रिटी और ये प्रमोट करेंगे एंडिंग वायलेंस अगेंस्ट चिल्ड्रन। तो यूनिसेफ ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, ये बन गया ब्रांड एम्बेसडर और एंडिंग वायलेंस अगेंस्ट चिल्ड्रन। फिर देखिए United Nation International Children Emergency Fund, ये पूरा फॉर्म है इसका, ये 1946 में बना था और प्रेजेंटली 119 कंट्री 21 कंट्रीज में है ये यूनिसेफ। हेडक्वार्टर ध्यान रखिएगा कहाँ है इसका, हेडक्वार्टर इसका न्यूयॉर्क सिटी यूएस में यूनिसेफ का। फिर देखिए सेबी, सेबी जो कि रिस्पॉन्सिबल होती है रेगुलेट करने के लिए इंडियन मार्केट को, ठीक है, तो अपना स्ट्रक्चर को रिवैम्प करने के लिए, दोबारा सब कुछ करने के लिए इसने शॉर्टलिस्ट किया है टॉप कंपनीज को, वो है Bharti Airtel and Wipro and others, ठीक है। तो ये दो याद रखिएगा, भारती एयरटेल एंड विप्रो। तो सेबी के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं, स्टैट्यूटरी बॉडी है, अजय त्यागी इस समय चेयरमैन है इसके, ठीक है, और ये एपेक्स रेगुलेटर है सिक्योरिटी एंड कमोडिटी मार्केट में। फिर देखिए recently prime minister Narendra Modi took part in a programme called, उसका नाम था गृह प्रवेश। तो ये प्रधानमंत्री आवास योजना के अंदर था और प्रोग्राम जो है वो फुलफिल करता है, इनका एजेंडा है गवर्नमेंट का housing for all by 2022। तो गृह प्रवेश इसी के अंडर में आता है, इसको आप लोग याद रखिएगा। फिर नेक्स्ट करंट अफेयर देखते हैं क्या है, पीएम किसान निधि स्कीम देख लीजिए थोड़ा क्या है, ठीक है, हंड्रेड परसेंट फंडिंग जो है वो प्रोवाइड की जाएगी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से, 2018 में शुरू हुई थी। तो इसमें क्या था कि जो स्मॉल और मार्जिनल फार्मर्स थे फैमिली के, ठीक है, जिनके पास कंबाइंड लैंड जो था अप टू टू हेक्टेयर, जो टू हेक्टेयर वो रिसीव करेंगे three thousand rupees per year in three equal instalment, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा पीएम किसान निधि स्कीम को थोड़ा सा।
तो देखिए हिंदी दिवस जो है वो फोर्टीन SEPTEMBER को सेलिब्रेट किया जाता है, ठीक है। और इंडिया, इंडिया में देखिए जो हिंदी है वो as a official language in Devanagari script हम लोग यूज करते हैं, और ये under article one three forty three adopt किया गया था इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में। और वर्ल्ड हिंदी डे कब होता है? वर्ल्ड हिंदी डे होता है टेंथ ऑफ जनवरी। फिर देखिए नेशनल एनडीए कैंडिडेट, ठीक है, और जनता दल यूनाइटेड एमपी, ये इनका नाम है हरिवंश नारायण सिंह, ये भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। और इनको इलेक्ट किया गया as a deputy chairman of Rajya Sabha by voice vote, ठीक है। तो चेयरमैन आप लोग जानते ही होंगे कि कौन होता है राज्यसभा का, ठीक है, ex officio chairman vice president होते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। फिर देखिए the permanent representative of India to the United Nation, इनका नाम है टी एस तिरुमूर्ति। इन्होंने कंफर्म किया कि इंडिया जो है अब एंट्री करेगा अपना member United Nation Commission on Status of Women में, ठीक है। तो ये जो बॉडी है ना, United, United Nation Commission on Status of Women, ये बॉडी किसकी है, किसके अंडर में आती है? ई सी ओ एस ओ सी। इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है United Nation Economic and Social Council. ये यूनाइटेड नेशन का ही ऑर्गन है, ठीक है। और ये ध्यान रखिएगा, इसका फुल फॉर्म याद रखिएगा, E O C, United Nation Economic and Social Council, full form याद रखिएगा। साथ में ये देखिए छोटी सी इन्फॉर्मेशन दी हुई है, पर ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, यूनाइटेड नेशन का ही ऑर्गन है, इसको याद रखिएगा। और किसमें एंट्री हुई है इंडिया की, इस चीज़ को याद रख लीजिएगा आप लोग, ठीक है। फिर देखिए यूनाइटेड नेशन में देखिए इस समय जनरल सेक्रेटरी कौन है, एंटोनियो गुटेरेस है इनके जनरल सेक्रेटरी। और एम यूनाइटेड नेशन आपको पता ही है, इंटरनेशनल पीस एंड सिक्योरिटी 1945 में स्टैब्लिश हुई थी। फिर देखिए apex telecom regulatory body TRAI जो है intended to set up an industry body and recommended a light touch regulatory framework, ठीक है। ये ध्यान रखिएगा, लाइट टच रेगुलेटरी फ्रेमवर्क किसने लॉन्च किया है, ठीक है, ट्राई ने लॉन्च किया है। फॉर किसके लिए किया है, फॉर क्लाउड सर्विस प्रोवाइडर। तो अब क्या होगा, जो डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकॉम होगा उसको ग्रीन लाइट दे दे दी गई है कि वो इनिशिएट कर सके process in this regard and ask the service provider तो इसके मेंबर्स बने, ठीक है। तो आप लोग इसका याद रखिएगा, ठीक है। ट्राई जो है वो भी रेगुलेटरी बॉडी है, ठीक है, टेलीकॉम रेगुलेटरी, टेलीकॉम को रेगुलेट करती है और स्टैट्यूटरी बॉडी है। आप लोग इसको छोटी सी इन्फॉर्मेशन ध्यान रखिएगा। फिर ये देखिए रिसेंटली गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने रिलीज किया नोटिफिकेशन, ठीक है, और इस बार क्या ओनियन के एक्सपोर्ट को बैन किया जाएगा अंडर एसेंशियल कमोडिटीज एक्ट, ठीक है। तो क्यों बैन किया जा रहा है, देखिए जब सब कुछ तैयार हो गया था अभी तो इतना बारिश हुआ मुंबई साइड सब कुछ में, और जो ये सब जितना प्याज था सब खराब हो गया, तो ऐसा अभी एक्सपेक्टेशंस है कि प्राइस राइज हो जाएगा काफ़ी ज़्यादा, जबकि ये ओनियन बहुत ही स्टेपल और एसेंशियल आइटम है किचन में, तो इसको रोकने के लिए अभी बैन किया जाएगा इसको, ठीक है, एक्सपोर्ट नहीं होगा अभी। तो ये एसेंशियल कमोडिटीज़ एक्ट के अंदर आता है। अभी ये देखिए थोड़ा सा इसको समझ लीजिए, आगे कभी आप लोग पढ़ते रहेंगे न्यूज़पेपर तो आप लोग को हेल्प करेगा कि एसेंशियल कमोडिटीज एक्ट आप लोग एनकाउंटर करते रहते होंगे इस टर्म को। तो देखिए प्राइसेस जो है वो डिसाइड किए जाते हैं डिमांड और सप्लाई आपको पता ही होगा, बेसिक में आपने पढ़े होंगे टेन ट्वेल्थ में। फिर देखिए how are to protect the interest of the consumer, certain country law empower the Indian government. अब देखिए इंटरेस्ट प्रोटेक्ट करने के लिए कंज्यूमर का एम्पावर करती है एक्ट इंडियन गवर्नमेंट को कि इंटरवेन करें मार्केट में। तो एसेंशियल कमोडिटी एक्ट उनमें से ये एक एक्ट है जो एम्पावर करती है गवर्नमेंट को कि वो रेगुलेट कर करती है प्रोडक्शन, सप्लाई और डिस्ट्रीब्यूशन को एसेंशियल कमोडिटीज़ की। देखिए ये कुछ भी हो सकती है, मेडिसिन भी हो सकती है, ठीक है, कुछ भी हो सकता है, to consumer at fair prices. तो इंडिया में रिसेंट में क्या चेंज हुआ? रिसेंट चेंज में ये चेंज हुआ कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट थी made the imposition of stock limit, ठीक है, स्टॉक लिमिट का इम्पोजिशन बनाया और movement of restriction on commodities, ठीक है, ये केवल ओनली एप्लीकेबल है इन एक्सट्रीम कंडीशन में, कब में, वार में और नेचुरल कैलेमिटी में। तो बेसिक सी इन्फॉर्मेशन है, आप लोग पढ़ते रहेंगे तो आप लोग को हेल्प मिलता रहेगा इसका, ठीक है। तो चलिए फिर आज के डिस्कशन में इतना ही था। आपको वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक कर दीजिएगा प्लीज़ और चैनल को भी Subscribe कर लीजिएगा, ठीक है। और आपको रेगुलर वीडियोस मिलते रहेंगे। पार्ट थ्री आपको अराउंड ट्वेंटी थ्री ट्वेंटी फोर को मैं पब्लिश कर दूंगा, ठीक है। तो चलिए आज के डिस्कशन में फिर इतना ही था। अब मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you, thank you very much.